दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Bsc 2nd year वालों के लिए जो Botany का थर्ड पेपर है और सारी हमने जितने भी पेपर हैं वो अपलोड कर रखे हैं 2022 में आने वाले क्वेश्चन। आप सभी से कहना चाहेंगे कि आप Paperhacker यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और 2022 में मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चनों को हम देख रहे हैं इस वीडियो में कौन कौन से हैं और आप इन क्वेश्चनों को याद करके 90% प्लस ला सकते हैं। तो आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और दोस्तों को शेयर कर दीजिए। आज के इस वीडियो में देखेंगे हम Botany के थर्ड पेपर के बारे में। बाकी सारे हमने पेपर पहले से अपलोड कर रखे हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके प्लेलिस्ट पे टच करके आप सारे और भी पेपरों के इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को देख सकते हैं जो 2022 के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। ठीक है, तो आपको क्या करना है, अपने गैस पेपर, नोट्स, सीरीज जिससे भी आप पढ़ रहे हैं उस पर टिक लगा लीजिए। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, बस इनको ही पढ़ना है, बाकी कुछ और क्वेश्चनों को देखने की जरूरत नहीं है। एग्जाम से दो दिन पहले हम आपको 10 क्वेश्चन देंगे जो आपके पेपर में आते होंगे, आप उन क्वेश्चनों को पढ़ के चले जाना। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको फेल करने वाला कोई फायदा नहीं है, उन 10 क्वेश्चनों को ही पढ़ लेते हैं तो ठीक है। आपके हर यूनिवर्सिटी के लिए अलग अलग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बना देंगे। बस चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना। पहले क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे दोस्तों। पहला क्वेश्चन है, रसारोहण क्या होता है, रसारोहण की क्रियाविधि किस प्रकार से होती है। आप ये देखेंगे मैक्रो और माइक्रो तत्व के बारे में देख लेंगे। माइक्रो तत्व कौन सा होता है, मैक्रो तत्व किसे कहते हैं, इसकी परिभाषा आपसे पूछता है, जिसे हम ट्रेस और ट्रेसर एलिमेंट बोलते हैं, इसको अच्छे तरीके से पढ़ लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों में भोज्य पदार्थों के संवहन सिद्धांतों के बारे में पढ़ लेंगे, ये क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल संवर्धन किसे कहते हैं, जल संवर्धन के बारे में अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे जिसे कहते हैं, देखो यहां से एक क्वेश्चन बनेगा आपका, सक्रिय अवशोषण और निष्कर्षी अवशोषण के बारे में, इन दोनों को पढ़ेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में आता है विसरण और परासरण में अंतर आपसे पूछ लेता है, विसरण और परासरण किसे है, इसकी परिभाषा आपको पता होगा तो बल लगा देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछता है जैविक वाद क्या होता है, जैविक वाद को अच्छे तरीके से देख लेंगे, ठीक है, जिसे वाइटल फोर्स थ्योरी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है प्रकाश उत्सर्जन, सॉरी प्रकाश संश्लेषण के बारे में पढ़ेंगे, फोटोसिंथेसिस, प्रकाश संश्लेषण अच्छी इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट पर लगाना इस पे। बाष्प उत्सर्जन मोस्ट इंपॉर्टेंट है बेटा, ठीक है। सो, आप कह सकते हैं स्वेदन, स्वेदन के बारे में, या इसे हम उत्स्वेदन भी बोलते हैं, इसको अच्छे तरीके से इसको पढ़ लेंगे। उत्स्वेदन किसे कहते हैं इसको पढ़ेंगे। एटीपी का निर्माण किस प्रकार से होता है, इसको मोस्ट इंपोर्टेंट लगाना बेटा, एटीपी का निर्माण के लिए एटीपी फॉर्मेशन के बारे में पढ़ेंगे। और देखो पौधों में जो पायरुविक अम्ल होता है और ऑक्सीकरण किस प्रकार से होता है, पायरुविक अम्ल का ऑक्सीकरण किस प्रकार से होता है वो आप देखेंगे, ठीक है। तो पायरुविक एसिड का जो ऑक्सीकरण होता है वो किस प्रकार से होता है पौधों के अंदर, इस टिप लगा देंगे, पूछ लेता है। सी थ्री प्लांट और सी फोर प्लांट जो होते हैं उसके बारे में अंतर पूछ लेता है। और सी थ्री चक्र जिसे हम कैल्विन चक्र बोलते हैं, इसको अच्छे तरीके से पढ़ लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। ऑक्सीशोषण और अनॉक्सीशोषण आप जानते हैं, इसको आप अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। इसकी परिभाषा आपसे पूछ लेता है या फिर अंतर भी पूछता है, ऑक्सीशोषण अनॉक्सीशोषण में अंतर क्या होता है। एक ग्रोथ हार्मोन्स आपको सबको पता होना चाहिए, पूछ लेता है, दो तीन ग्रोथ हार्मोन्स के बारे में पढ़ लेना। मैंने यहाँ तीन ग्रोथ हार्मोन्स आपको दिए हैं, एक है ऑक्सिन और इथाइलिन, इन तीनों जो ग्रोथ हार्मोन होते हैं मतलब प्लांट के लिए ग्रोथ उत्पन्न करते हैं प्लांट में, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, अच्छी तरीके से आप याद कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद में आता है कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में आप याद कर लेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद मोनो, देखो कह रहा है मोनोडाई पॉलीसेकेराइड क्या होता है, इसके बारे में मोनोडाई पॉलीसेकेराइड के बारे में पढ़ लेना। प्रोटीन की संरचना के बारे में पढ़ेंगे, स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन। यहाँ बोला है पादप वसा में प्रकार कितने होते हैं, तो वसा के प्रकार उनके गुण के बारे में देख लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंसुलिन में जो डाइसल्फर बंध होता है उसके बारे में आपसे पूछेगा, डिस्कस पूछता है, छोटा सा एक क्वेश्चन बनता है, उसको देख लेना। ईसी कोड क्या होता है, इसको मोस्ट इंपोर्टेंट पर लगाना बेटा, ईसी कोड। लिपिड्स और वसा में क्या महत्व होते हैं, अच्छे तरीके से देखना है। लिपिड्स और वसा क्या है उसको महत्व पूछ लेता है। एंजाइम का वर्गीकरण मोस्ट इंपोर्टेंट है। एंजाइम क्या है, कोएंजाइम मोस्ट, कोएंजाइम में मोस्ट इंपोर्टेंट लगाना है, इसे सह संबंध सह सह एंजाइम भी बोलते हैं कोएंजाइम को, इसको अच्छे तरीके से पढ़ लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट पे लगाना है। डीएनए आरएनए में अंतर आपको पढ़ लेना है, ठीक है। एपो एंजाइम आपको पढ़ लेना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है एपो एंजाइम, ठीक है। और इसको हाइड्रोपोनिक, हाइड्रोपोनिक्स हो सकते हैं, इसको पढ़ लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है इसको भी। देखो परासरण और परासरण दाब ऊपर बता चुका हूँ, इसको पढ़ लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट short में आपसे पूछेगा, ठीक है। न्यूक्लियोस, न्यूक्लियो, देखो न्यूक्लियोसाइड और न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोसाइड और न्यूक्लियोटाइड में अंतर आपसे पूछता है, इसको भी आप पढ़ेंगे, याद करेंगे, रट लेंगे इन क्वेश्चनों को। बहुत टाइम है आपके एग्जाम के लिए, लेकिन इन क्वेश्चनों के अलावा कुछ और नहीं पढ़ना है। देखो सी फोर चक्र को हम हैच स्केल चक्र कहते हैं, इसको आप पढ़ लेना, ठीक है। बिंदु स्राव क्या होता है, इसको आप पढ़ लेंगे। मुंच की परिकल्पना मोस्ट इंपोर्टेंट है, मोस्ट लगाना बेटा, ठीक है। और इमर्सन इफेक्ट, इसे हम रेड ड्रॉप के नाम से भी जानते हैं, अच्छे तरीके से पढ़ लेना। सी ए एम चक्र क्या होता है, इसको पढ़ लेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। और लास्ट में हम यही कहेंगे फोटो, देखो रेस्पिरेशन, इसको पढ़ लेना, फोटो रेस्पिरेशन को अच्छे तरीके से। जीव अंकुरण के बारे में देख लेना, ठीक है। इलेक्ट्रो ट्रांसपोर्ट सिस्टम क्या होता है, इसको आप देख लेना, इलेक्ट्रो ट्रांसपोर्ट सिस्टम के बारे में पढ़ लेंगे। और ये देख लेंगे वस्त्रीकरण क्या होता है, वस्त्रीकरण को पढ़ लेंगे। नाइट्रोजन चक्र को याद करेंगे, प्रेथफिट सिद्धांत को याद करेंगे, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा। जेड डीएनए क्या होता है, प्रो एंजाइम क्या होता है, ऑक्सो एंजाइम क्या होता है, ये पूछे गए, बहुत ज्यादा पूछे गए। और देखो दीप्तिकालिता क्या होती है, इसको पढ़ लेंगे। दीप्तिकालिता के टाइप कितने होते हैं, जैसे से आपसे पूछेगा short डे प्लांट के बारे में, long day plant and day natural plant के बारे में आपसे पूछता है। ये short बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से ये तीनों में से एक क्वेश्चन जरूर बनता है हर साल। उसके बाद में आता है देखो ये बहुत, ये आपका क्वेश्चन है क्रैश चक्र क्या होता है, ठीक है। क्रेब्स साइकिल को देख अच्छे तरीके से देख लेना, ठीक है। क्रेब्स साइकिल के लिए अच्छे तरीके से देखेंगे, ये क्रेब्स है, ठीक है। क्रेब्स साइकिल को अच्छे तरीके से देखेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। जीव अंकुरण ऊपर दे चुका हूँ तो छोड़ो, ये ये क्वेश्चन देख लेना। ये कह सकते हैं ग्लाइकोलाइसिस क्या होता है, उसका यूज कहाँ होता है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। और किड वन, ये किड वन के बारे में, ठीक है।
आप इतना बस याद करना है, बाकी कुछ और देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यही मोस्ट इंपोर्टेंट है, यहाँ से कोई भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। ये एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा, बस यही पढ़ेंगे, बाकी कुछ और नहीं देखेंगे, ठीक है। और बाकी आपके यूनिवर्सिटी के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे दूंगा जो आपको केवल आपकी यूनिवर्सिटी के लिए होंगे, वो एग्जाम से दो दिन पहले आपको मिल जाएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देना। Thank you for watching this video, bye bye.